जिसका था आप सभी का इंतज़ार, वो घड़ी आ गई आ गई आ गई। जैसे कि आपको बहुत दिनों से एग्ज़ाम डेट के लिए बहुत ही मतलब परेशान थे कि U P D El Ed first semester का एग्ज़ाम कब तक होगा। जो आपका एग्ज़ाम होता है ये छः महीने के बाद करा लिया जाता है, लेकिन आपका जनवरी प्लस फरवरी बीत चुका है और ये मार्च चल रहा है और आज है पाँच मार्च और आपके पास जो टाइम है वो बहुत ही कम बच गया है। ठीक है, अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा तो आप अभी से अपना स्टडी शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपके पास जो समय है वो बहुत ही कम है। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो कि ये पी एन पी की तरफ से जारी की गई है और जैसे आप यहाँ देख सकते हो कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज से ये जारी किया गया है। क्या है पूरा न्यूज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और भी कोई इन्फॉर्मेशन आपके U P D El Ed first semester से आती है तो हम आपको इन्फॉर्मेशन ज़रूर देंगे। अभी यहाँ ये खबर निकल कर आई है, जो आपका एग्ज़ाम होगा वो आपका तेईस से अट्ठाईस के बीच में आपका एग्ज़ाम होगा, क्योंकि मैं बता दूं कि first semester plus third semester का दोनों का एग्ज़ाम तेईस से अट्ठाईस मार्च तक करा लिए जाएंगे। क्या है पूरा न्यूज़ एक बार देख लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो कि दिया गया है कि उपयुक्त विषयक डी एल एड प्रशिक्षण दो हज़ार उन्नीस प्रथम सेमेस्टर एवं बी टी सी प्रशिक्षण दो हज़ार तेरह चौदह पंद्रह, ठीक है, ये सब छोड़िए और यहाँ से देखिए प्रथम सेमेस्टर तथा डी एल एड। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो कि लिखित परीक्षा दिनांक तेईस दो दो हज़ार बीस से अट्ठाईस तीन दो हज़ार बीस तक संपादित होगी। ठीक है, परीक्षा में आवेदन पत्र उन अभ्यर्थियों को पूरित कराया जाए जिनका प्रशिक्षण एन सी टी ई के मानक के अनुसार पूर्ण हो। अब इसमें आप ये देख सकते हो कि डी एल एड प्रशिक्षण दो हज़ार उन्नीस प्रथम सेमेस्टर एवं बी टी सी प्रशिक्षण दो हज़ार तेरह चौदह पंद्रह सेवारत डी एल एड प्रशिक्षण दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह प्रथम सेमेस्टर तथा डी एल एड दो हज़ार अठारह तृतीय सेमेस्टर बी टी सी परीक्षा सेवारत डी एल एड अनुत्तीर्ण तृतीय सेमेस्टर परीक्षा दो हज़ार बीस हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जा रहे हैं। परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र पूरित कर अधो हस्ताक्षरित कार्यालय को प्रेषित किए जाने हेतु विस्तृत दिशा निर्देश। ठीक है, अब आप यहाँ देख सकते हो कि आपके सामने ये जो आपका फॉर्म है इसके लिए कितना फीस लगता है, जो जैसे फॉर्म भरना होता है परीक्षा के लिए, तो यहाँ फीस भी यहाँ बता दिया गया है, जो आपका यहाँ यहाँ से आप देख सकते हो। उसके बाद आप यहाँ से देख सकते हो सबसे मेन है कि जो भी परीक्षा शुल्क मतलब बोर्ड फॉर्म जैसे आप भरते हो परीक्षा के लिए तो मात्र चार सौ रुपये लगते हैं। ठीक है, प्रत्येक प्रशिक्षु। और परीक्षा आवेदन शुल्क जमा करने के उपरांत बैंक की मूल रसीद एवं नामावली सूची दिनांक अठारह तीन दो हज़ार बीस तक अधोहस्ताक्षरी के कार्यालय में उपलब्ध कराए जाएंगे। ठीक है, तो ये है पूरी न्यूज़। और देखिए, जैसे कि मान लीजिए अभी तो ये बोला जा रहा है कि आपका जो first semester plus second semester का एग्ज़ाम है वो तेईस से और अट्ठाईस के बीच में करा लिया जाएगा। ठीक है, तो देखते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर और भी कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। अब बात यहाँ कर लेते हैं कि अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा तो आप अपना एग्ज़ाम कैसे देंगे। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि जो आपका एग्ज़ाम होता है वो एक दिन में तीन से दो पेपर होते हैं। ठीक है, और इसमें जो आपका U P D El Ed first semester में है ये अनिवार्य है कि आपको इतने से इतने नंबर लाना है और एक भी नंबर कम हो जाता है तो फिर बैक चला जाता है, फिर मतलब बहुत ही प्रॉब्लम्स आती है। तो अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है या फिर पढ़ा है तो आप अच्छे से अभी से आप अपना एक टाइम टेबल बनाइए। ठीक है, और उसके बाद अपना स्टडी शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपके पास जो टाइम है वो बहुत ही कम रह चुका है। अब ये डेट इधर से उधर नहीं होगा, आपका ये तय है कि मार्च मार्च में ही होगा। ठीक है, तो फिलहाल मुझे आप सभी को यही इन्फॉर्मेशन देना था और हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे और कुछ नए नए टिप्स कि आप अपना जो प्रिपरेशन है वो कैसे करें और आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए। Thanks for watching and best of luck.